Welcome to current by Shri. आज 13mar.2024 और आज के डेट में मैं आप लोग के एग्जाम को देखते हुए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर के आई हूँ। यदि आपको वीडियो अच्छा और इम्पोर्टेंट लगे तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को सबसे पहले मिल सके। Thank you. तो आज का जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का जो पहला क्वेश्चन है तो मैं आप लोग के सामने प्रेजेंट कर रही हूँ। तो पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के सोनित सोनितपुर में 50 मेगावाट की सौर सौर परियोजनाओं का उद्घाटन किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा असम। इसके बाद में जानकारी के लिए मैं गाइस बता दूं कि असम का जो कैपिटल होगा दिसपुर हो जाएगा। जो सीएम जी हैं वे हैं हेमंत विश्व शर्मा और हेमंत विश्व शर्मा जी ने ये उद्घाटन किया है। और इसके बाद में गवर्नर असम के कौन हो जाएंगे? तो गुलाब चंद कटारिया। और असम में ही पीएम मोदी जी ने असम और अरुणाचल प्रदेश को जोड़ने वाली जोड़ने वाली सेला टनल का उद्घाटन किया है। और इसके बाद में पीएम मोदी जी ने गुवाहाटी में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के चौथे संस्करण का भी उद्घाटन किया है। इसके बाद में असम में ही एक काजीरंगा नेशनल पार्क है और यह यहीं पे मोदी जी विजिट भी किए थे कुछ दिन पहले। और यह यहाँ पे काजीरंगा जो नेशनल पार्क है वह किस लिए फेमस है? तो यह एक सींग वाले गैंडे के लिए फेमस है। और इसके बाद में ये जो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी जो गेम्स है इसका शुभंकर कौन था? तो अष्टलक्ष्मी। इसके बाद में गाइस जो दू, आ, दूसरा क्वेश्चन है वे है कि हाल ही में फरवरी माह का ICC player of the month का मंथ अवार्ड किसने जीता है? तो इसका आंसर हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा एनाबेल सदरलैंड और यशस्वी जायसवाल। जो एनाबेल सदरलैंड है वे ऑस्ट्रेलिया प्लेयर हैं और जो यशस्वी जायसवाल हैं वे इंडियन प्लेयर हैं। और इसके बाद में जो ICC player of the month जो जनवरी का हुआ था तो उसमें कौन जीता था? तो उसमें जीते थे सामर जोसेफ और एमी हंटर ने जीता था। इसके बाद में गाइस जो आज का तीसरा क्वेश्चन है वे आपके सामने है कि हाल ही में नायब सिंह सैनी किस राज्य के ग्यारहवें मुख्यमंत्री बने हैं? तो ये आंसर हो जाएगा हरियाणा। इसके बाद में जो हरियाणा के जो पूर्व मुख्यमंत्री जो थे मनोहर लाल खट्टर जी, तो ये कैबिनेट भंग हो गया था, इसकी वजह से उन्होंने इस्तीफा दे दिया है और अब इनकी जगह पे कौन बन गए हैं? तो नायब सिंह सैनी बन गए हैं। और हरियाणा का कैपिटल चंडीगढ़ हो जाएगा, सीएम नायब सिंह सैनी हो गए और गवर्नर बंडारू दत्तात्रेय हो गए। और हरियाणा ने पहली बार विजय हजारे ट्रॉफी का खिताब भी जीता है।
और इसके बाद में भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 फरीदाबाद में हुआ है। इसके बाद गाइस जो आपके सामने चौथा क्वेश्चन है, वे है कि हाल ही में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो उसका आंसर हो जाएगा किशोर मकवाना। और गाइज आपके सामने जो पांचवा और लास्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में Ramvilas Paswan the weather vane of India politics का जो पुस्तक है किसने लिखा है? तो हो जाएगा शोभना के नायर। और ये जो रामविलास पासवान जी हैं, वे भारतीय राजनीति के प्रमुख नेताओं में से एक हैं और एक थे। और इसके बाद में ये बिहार के लोक जनशक्ति पार्टी के अध्यक्ष थे और ये नौ बार लोकसभा सांसद और दो बार राज्यसभा सांसद भी रहे थे। और ये उपभोक्ता मामलों के केंद्रीय मंत्री भी रहे थे 2019-20 में। और ये उससे पहले केंद्रीय रसायन एवं उर्वरक मंत्री, केंद्रीय सूचना मंत्री, भारत के रेल मंत्री भी रहे थे और 2020 में इनका निधन हो गया। इसके बाद गाइज़ आज का जो पाँच इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो कंप्लीट हो चुका है। और आज का जो जीके का क्वेश्चन है कि कारगिल विजय दिवस कब मनाया जाता है, तो गाइज़ इसका आंसर जिसको भी पता होगा आप लोगों में से प्लीज़ कमेंट बॉक्स में इसका आंसर कमेंट करें। और इसके बाद में कल का जो मैं क्वेश्चन है उसका आंसर मैं बताती हूँ आपको। कल का जो क्वेश्चन था वे है कि सौर प्रणाली की खोज किसने की थी, तो उसका आंसर हो जाएगा कोपरनिकस। गाइज मैं आपसे एक बात ये बोलना चाहती हूँ कि जो भी मैं जीके का क्वेश्चन देती हूँ ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, क्योंकि आ, कितने एग्जाम में रिपीट क्वेश्चन भी आते हैं, उस हिसाब से मैं क्वेश्चन चूज कर कर के सिलेक्ट कर कर के मैं आप लोग के सामने पेश करती हूँ। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को एंड तक से देखें ताकि जीके का जो क्वेश्चन है आप उसका आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकें। और जो प्रीवियस जो क्वेश्चन होता है जीके का उसका भी मैं आंसर बताती हूँ, तो जिसको नहीं पता होगा उससे भी आपको जानकारी हो जाएगा। और बहुत सारे एग्जाम में रिपीटेड क्वेश्चन भी आ रहे हैं, उस हिसाब से मैं ये क्वेश्चन सेलेक्ट करके आप लोगों के सामने प्रेजेंट करती हूँ। तो गाइज आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इंपॉर्टेंट लगा होगा, तो आप इस चैनल को लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि लेटेस्ट वीडियो का जो भी नोटिफिकेशन है आप लोगों को सबसे पहले मिल सके। Thank you, जय हिंद।